धर्मराज मंदिर, चंबा, हिमाचल प्रदेश। दुनिया का अकेला ऐसा मंदिर जहां मृत्यु के देवता yamraj की पूजा होती है। ऐसा माना जाता है कि yamraj के दूत किसी इंसान की मृत्यु के बाद सबसे पहले उसकी आत्मा को लेकर यहीं आते हैं, जिसके बाद यहां पर yamraj की अदालत लगती है। उस आत्मा के पाप और पुण्य को तोला जाता है और फिर yamraj फैसला करते हैं कि आत्मा को स्वर्ग की प्राप्ति होगी या फिर नर्क की। जो लोग अपने अंत समय में इस मंदिर में जाते हैं, ऐसा माना जाता है कि उन्हें साक्षात yamraj के दर्शन होते हैं। वैसे तो मृत्यु आने से कुछ समय पहले ही एक इंसान को yamraj की चिट्ठियां मिलना शुरू हो जाती हैं। yamraj की वो चिट्ठियां क्या हैं और उन्हें ये भयानक रूप कैसे मिला, yamraj से जुड़ी बहुत सी अनसुनी कहानियां हैं जिन्हें सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे। ऋग्वेद के अनुसार यम सूर्यदेव और उनकी पत्नी देवी संजना के पुत्र हैं, लेकिन ऐसा कहा जाता है कि yamraj और उनकी जुड़वा बहन yami इस धरती पर जन्म लेने वाले पहले इंसानों में से थे। जिस तरह इस धरती पर जन्म लेने वाले हर इंसान की मृत्यु तय होती है, यम और yami की मृत्यु भी निश्चित थी। जब yamraj की मौत हुई तो वो इस धरती पर जन्म लेने के बाद मरने वाले पहले इंसान थे। वेदों के अनुसार Yamraj is the first mortal. अपनी मृत्यु के बाद वो मौत से जुड़ते गए और दूसरी दुनिया तक जाने का रास्ता बनाने लगे, जहां आज पितरों का राज है। फर्स्ट मॉर्टल होने के कारण वो मरे हुए लोगों में सबसे प्रमुख कहलाते हैं। जैसे जैसे yamraj की कहानी वेदों में आगे बढ़ती है, उनका रिश्ता मृत्यु और मृत्यु से जुड़े पहलुओं से और भी गहरा होता चला जाता है। हमें हमेशा से गहरे रंग, बड़ी लाल आंखों वाले yamraj के विकराल रूप के बारे में बताया गया है, जिनकी काली मूछें हैं और वो महिषा नाम के एक भैंसे पर सवार होते हैं। उनके इस भयंकर रूप से लोगों को डर लगता है, लेकिन yamraj का ये भयंकर रूप उन्हें जन्म से नहीं मिला था। पुराणों के अनुसार yamraj देवताओं में सबसे सुंदर हुआ करते थे। इस बात का उन्हें बहुत अभिमान भी था। उनके रूप के कारण स्वर्ग और धरती लोक की कई स्त्रियां उनकी ओर आकर्षित होती थीं। लेकिन एक समय ऐसा आया जब yamraj धीरे धीरे अपने कर्तव्य भूलकर अपने रूप को और निहारने में समय बिताने लगे। इसका परिणाम यह हुआ कि धरती पर किसी की मृत्यु नहीं हो रही थी। लोगों को यह लगने लगा कि वो अमर हो रहे हैं, लेकिन धरती के लिए इतना बोझ सहना मुश्किल होता जा रहा था। इससे परेशान होकर मां धरती ने शिव जी से मदद मांगी। शिव जी ने yamraj को सबक सिखाने का निर्णय किया। उन्होंने yamraj को कैलाश पर्वत पर बुलाया और उन्हें पास ही के एक तालाब में से पानी भरकर लाने को कहा, ताकि शिव जी अपनी प्यास बुझा सके। जब yamraj पानी भरने के लिए तालाब की ओर झुके तो उन्हें उस ठहरे हुए पानी में अपनी परछाई दिखी।
जिसे देखकर वो हैरान हो गए। पानी में उन्हें एक काला, बड़ी बड़ी मूछों और डरावनी आंखों वाला आदमी दिख रहा था, जिसके सर पर बड़े बड़े सींग थे। जब उन्हें समझ आया कि ये उनका खुद का ही रूप है तो वो दौड़ते हुए शिवजी के पास पहुंचे, लेकिन तब तक भगवान शिव अपनी तपस्या में लीन हो चुके थे। अपना ये भयानक रूप देखकर yamraj बहुत डर गए और अपनी सुंदरता छिन जाने का दुख मनाते हुए विष्णु जी की आराधना करने लगे। कई सालों बाद जब विष्णु जी उनके सामने प्रकट हुए और उनसे उनकी इच्छा के बारे में पूछा तो उन्होंने अपना सुंदर रूप वापस मांगा। विष्णु जी ने कहा कि वो उन्हें उनका रूप वापस नहीं दे सकते, लेकिन उनके सर पर लगे सींग किसी दूसरे जीव के सर पर लगा सकते हैं और वही जीव yamraj का वाहन बनेगा। ये उन्हें हमेशा याद दिलाता रहेगा कि जब वो अपने कर्तव्य से भटके थे तो उनके साथ क्या हुआ था, और इसलिए आज भी महिषा नाम के भैंसे पर सवार yamraj को इस भयंकर रूप में ही दर्शाया जाता है। garud purana के अनुसार इंसान को अपनी मृत्यु से पहले के कुछ पलों में अपनी पूरी जिंदगी का एक फ्लैशबैक दिखता है और उस वक्त उसे आभास हो जाता है कि उसकी मृत्यु करीब है। लेकिन इसके अलावा yamraj हमें हमारी पूरी जिंदगी में चार चिट्ठियां भेजते हैं जो हमारी मौत के करीब आने का संकेत होती हैं। पुराने समय में धरती पर एक अमृत नाम का आदमी रहता था। उसे मृत्यु से बहुत डर लगता था, इसलिए इस बात के उपाय के लिए वो मृत्यु के देवता yamraj की आराधना करने लगा। कई सालों बाद yamraj ने खुश होकर अमृत को दर्शन दिए और उनसे मनचाहा वर मांगने को कहा। तब अमृत ने कहा कि जो इस संसार में आया है उसकी मृत्यु निश्चित होती है, पर मृत्यु के डर को कम करने के लिए yamraj उसे पहले से ही कोई चिट्ठी भेज दें ताकि वो अपने परिवार के लिए सारे सभी सुख सुविधाओं की व्यवस्था कर चैन से मर सके। yamraj ने उसकी बात मान ली और उसे सचेत किया कि जैसे ही उसे संकेत मिले वो तैयारी शुरू कर दे। कई साल बीत गए। अमृत अपने परिवार के साथ चैन से बिना डरे जीवन जी रहा था। उसके बाल सफेद होने लगे थे, लेकिन अभी उसे मृत्यु का कोई डर नहीं था, क्योंकि अभी तक yamraj ने उसे एक भी चिट्ठी नहीं भेजी थी। अब अमृत के दांत भी गिरना शुरू हो गए थे। इसी तरह धीरे धीरे उसकी आंखें कमजोर हो गई, लेकिन उसे मौत की कोई परवाह नहीं थी, क्योंकि yamraj ने एक भी चिट्ठी नहीं भेजी थी। कुछ और साल बीत गए और उसे दिल का दौरा पड़ गया। उसका शरीर पैरालाइज हो गया। सबने कहा कि उसकी हालत बहुत नाजुक है, लेकिन वो अभी भी चिंता मुक्त था, क्योंकि yamraj की कोई चिट्ठी नहीं आई थी। अब उसका अंत समय करीब आ गया था। एक दिन yamraj उसे लेने आ गए। उन्हें देखकर अमृत डर से कांपने लगा। yamraj ने उसे साथ चलने को कहा।
तब अमृत ने गुस्से में आकर yamraj पर अपना किया वादा तोड़ने का आरोप लगा दिया और कहा कि yamraj ने उसके साथ धोखा किया है। yamraj ने हंसकर जवाब दिया कि उन्होंने अमृत को एक नहीं बल्कि चार चिट्ठियां भेजी थी, पर वो धर्म से इतना दूर जा चुका था कि वो उन्हें समझ ही नहीं पाया। अमृत हैरान हो गया और yamraj से बोला कि उसे yamraj की कोई चिट्ठी नहीं मिली। तब yamraj ने कहा कि उन्होंने ये चिट्ठी कागज पर नहीं बल्कि अमृत के खुद के शरीर पर भेजी थी, लेकिन वो उन्हें नजरअंदाज करता रहा। कई साल पहले जब उसके बाल सफेद हुए, वो पहला संकेत था। उसके बाद उसके दांत गिरने लगे, जो कि दूसरा संकेत था। तीसरे संकेत में उसकी आंखों की रोशनी कम होने लगी और चौथे और आखिरी संकेत में उसके शरीर ने काम करना बंद कर दिया, लेकिन वो फिर भी समझ नहीं पाया और अब उसके अंत को कोई नहीं रोक सकता था। और इतना कहकर yamraj ने अमृत के प्राण हर लिए। ऐसा कहते हैं कि जब मृत्यु का डर खत्म हो जाता है तो इंसान भगवान से दूर होने लगता है, और जब वो yamraj की भेजी हुई इन चार चिट्ठियों को नजरअंदाज करता रहता है तो वो yamraj के वश में आ जाता है। yamraj, जिनकी पूजा न्याय और मृत्यु के देवता के रूप में होती है, उन्होंने एक बार मानव रूप में इस धरती पर जन्म लिया था, लेकिन बाकी देवी देवताओं की तरह पाप का नाश करने के लिए नहीं, बल्कि एक श्राप के कारण। yamraj ने इस अवतार में mahabharat के युद्ध में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। कुरु राज्य के प्रधानमंत्री, कौरवों और पांडवों के चाचा और mahabharat में श्री कृष्ण के बाद पांडवों के सबसे बड़े सलाहकार और yamraj के अवतार विदुर। श्रीमद् भागवतम के पहले सर्ग के अनुसार मंडूक मुनि के श्राप के कारण yamraj ने धरती पर एक शूद्र के रूप में जन्म लिया था। विदुर जन्म से ही क्षत्रिय नहीं थे, उनकी माता एक दासी थी। mahabharat के आदि पर्व के अनुसार एक बार एक राजा के यहां से गहनों की चोरी हुई। चोरों ने वो गहने ऋषि मंडूक के आश्रम में छुपा दिए। उस समय ऋषि मंडूक अपने ध्यान में लीन थे। जब सिपाही गहने ढूंढते ढूंढते आश्रम पहुंचे तो उन्होंने चोरों के साथ ऋषि मुनि को भी गिरफ्तार कर लिया। जब राजा ने मंडूक मुनि से गहनों के बारे में पूछा तो उन्होंने मौन धारण कर लिया। राजा ने उन्हें गदा से दबाकर मारने का आदेश दे दिया। सजा से कुछ समय पहले राजा को पता चला कि मंडूक एक बहुत बड़े मुनि हैं और इसलिए उनसे क्षमा मांगकर उन्हें सम्मान सहित छोड़ दिया। राजमहल से निकलकर ऋषि मुनि सीधे yamlok पहुंचे और yamraj से पूछा कि आखिर उन्होंने ऐसा क्या कर्म किया था कि उन्हें यह अत्याचार झेलना पड़ा।
तब yamraj ने उन्हें याद दिलाया कि बचपन में ऋषि मुनि ने एक चींटी को दबाकर मार दिया था और ये उसी कर्म का अंजाम था। ये बात सुनकर ऋषि मुनि क्रोधित हो गए, क्योंकि yamraj ने उन्हें बिना कारण ही एक ऐसे कर्म का फल दिया जो उन्होंने जानबूझकर नहीं किया था। और इसीलिए ऋषि मुनि ने yamraj को श्राप दिया कि yamraj मानव रूप में जन्म लेंगे और अपने जीवन में बहुत दुख भोगेंगे। और यही कारण था उन्होंने विदुर के रूप में धरती पर जन्म लिया और आजीवन कई मुश्किलों का सामना किया। तो ये थी yamraj और उनके रूप से जुड़ी कुछ अनसुनी कथाएं। अगर आपके पास भी ऐसी कुछ कहानियां हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। And don't forget to subscribe to RAAZ for more अनकही, अनदेखी एंड अनसुनी कहानियां। नमस्कार।